विटा इसके कुपधा नैशे निखे बिचेट नहीं नेशे बेल सब्सक्राइबा, वर्ड एक computer software है जिसकी सहायता से हम typing से जुड़े अनेक कार्य कर सकते हैं इसे कुछ लोग word processing software के नाम से भी जानते हैं पंचायक प्रतनिजियों को letter, facts, आधिकारिक पत्र आदी कई चीजें लिखनी पड़ती हैं इन सभी चीजों को computer से type करने में Microsoft Word सहायक है इस software की सहायता से ना सिर्फ किसी document को बड़ी आसानी से तयार किया जा सकता है बलकि उसे सुंदर और आकर्शक रूप में भी पेश किया जा सकता है चलिए आपको बताते हैं कि इस software को कैसे चलाते हैं टास्क बार पर मौझूद start menu पर क्लिक करें उसके बाद all programs के option पर जाएं यहां आपको Microsoft Word का option दिखाई देगा Microsoft Word के option पर क्लिक करके enter करें आपके सामने Microsoft Word का window खुल जाएगा Microsoft Word से जड़े कुछ महत्वपूर्ण tools menu bar यह Microsoft Word प्रोग्राम का एक ऐसा समुह है जो कई विशेष्टाओं से भरा होता है मुख्य menu आन्य सब menu को भी दिखाता है title bar टाइटल बार document के ऊपर होता है यहां वर्तमान समय का सक्रिये document और साथ ही Microsoft Word लिखा होता है इसका प्रियोग word windows के आकार और स्थान बदलने के लिए किया जाता है insertion pointer यह document स्क्रीन पर एक चमकती हुई रेखा होती है जो कि यह बताती है कि जब आप type करेंगे तो text कहां प्रकट होगा ruler bar ruler bar की मदद से आप अपने दस्तावेस को सही layout दे सकते हैं office button office button Microsoft word का एक मुख्य भाग है यह button menu bar में होता है इसमें file से संबंधित कई विकल्प होते हैं MS word के लाब हम Microsoft word की सहायता से अपने लिखे गए documents की बहुत सारी प्रतलीपी बना कर रख सकते हैं जरूरत पढ़ने पर हम अपने documents में कभी भी बदलाव कर सकते हैं हम इसमें type की गई सामगरी को बदल के अलग file बना कर रख सकते हैं Microsoft word में error free document की सहायता से हम बहुत आसानी से अपनी गलतियों की जांच कर सकते हैं हम वर्ट के documents और data को दूसरे application के साथ exchange और share भी कर सकते हैं हम documents की जितनी चाहे उतनी copy बना सकते हैं इससे हमारा बहुत सारा वक्त बचता है हम इसमें किसी document को log भी कर सकते हैं ऐसा करने से गोपनी ये data को कोई दूसरा नहीं पढ़ सकता है Microsoft word की विशेशता है documents को HTML format में save करके internet browser पर भी देखा जा सकता है document का web browser page पर review देखा जा सकता है hyperlink interface द्वारा दूसरे document या page को link किया जा सकता है document को internet द्वारा आसानी से email किया जा सकता है भाशा बदलने की सुविधा यहां है profile tool की सहायता से अन्य सेवाएं भी मिलती है किसी बात को highlight किया जा सकता है assign language में अपनी पसंद की भाशा में काम किया जा सकता है graph, pie chart, shapes, color option आधी की सहायता से document को informative बनाया जा सकता है सच कहा जाए तो computer की सहायता से typing से जड़ा को भी कार्य अगर करना हो तो उसमें कहीं न कहीं Microsoft Word की जरूरत पड़ती है इसलिए पंचायत प्रतनिदियों को चाहिए कि वो नई तक्नीकों के साथ कदम से कदम मिला कर चलते हुए अपने एक शेतर के विकास के लिए कार्य करें तक्नीक से पंचायत को आधुनिक बनाएं विकास के गीत मिल कर गाएं जय हिंद जय भारत